कि ayodhya में ram mandir बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। एक कांग्रेस पार्टी सत्तर साल से, सेवेंटी ईयर से ram mandir को अटका रही थी, लटका रही थी। मोदी जी ने ram mandir का भूमि पूजन किया और बाईस जनवरी को ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। मैं पूछना चाहता हूं आप सभी लोग और विशेष कर कर माताएं बहनें, राम लल्ला का दर्शन करना चाहते हो ना? खर्चा होगा ना, मगर करना मत। कमल फूल की सरकार बना दो, भाजपा तेलंगाना सरकार सभी को बार, बारी बारी ayodhya ram mandir का दर्शन फ्री ऑफ कॉस्ट कराएगी।
आप लोगों को सिर्फ कांग्रेस वोट बना के, वोट बैंक बना के इस्तेमाल किया। आज भी कांग्रेस नाटक करती है, बातें बोलते हैं, हम नफरत के दुकान बंद करेंगे। भाई मैं पूछ रहा हूं, बाबरी मस्जिद का शहादत किसके हाथ से हुआ था, किसने करवाया था? ये ये समझने की बात है। आज मीठी माटी बातें सुनाएंगे, आज आके ये बात नहीं है। सेक्युलर है तो जिंदगी भर सेक्युलर रहना चाहिए, बराबर सेक्युलर रहना चाहिए और आपके काम से वो बताना चाहिए।
ये छह दिसंबर अगर नहीं होता तो क्या फैसला आता कोर्ट का, बताओ कांग्रेसियों, बीजेपी वालों। मोदी जी जब आप जाएंगे थोड़ा दिल बड़ा करो, राहुल को भी आपका भाई है, उसको भी साथ लेके जाओ आप, क्योंकि ये काम उनके बाबा ने शुरू किया था मस्जिद को छीनने का, आप उनको भी लेके जाओ। अब कांग्रेस वालों जवाब दो, जवाब दो बीजेपी वालों, क्या असदुद्दीन ओवैसी सच्चाई को बयान कर रहा है या नहीं कर रहा है।